सॉरी गाइस, यहाँ पर एक चीज बताना मैं भूल गया था। यहाँ पर जो अल्फा सेलुलोज होते हैं ना, अल्फा सेलुलोज ये एंडोथेसियम में रहते हैं, ये इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, ठीक है। एंडोथेसियम में अल्फा सेलुलोज रहते हैं और ये जो लाइन ऑफ डेहिसेंस होता है ना, इनमें कोई भी अल्फा सेलुलोज नहीं रहता, इसलिए डेहिसेंस जब होता है मतलब जो ब्रेक होता है यहाँ से होता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद हम आएंगे microsporogenesis में। इससे पहले हमें एनसीईआरटी का एक लाइन बताना पड़ेगा, कौन सा लाइन? ये जो पोलेंस, ठीक है, पोलेंस, पोलेंस क्या है? पोलेंस मेल गैमेटोफाइट को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, गैमेटोफाइट, मेल गैमेटोफाइट को रिप्रेजेंट करता है। तो चलिए अब पोलन का स्ट्रक्चर हम देख लेते हैं। पोलन डाइकॉट मोनोकॉट में डिफरेंट टाइप का होता है, लेकिन पहले हम कॉमन सा एक स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, ठीक है। ये तुम सोच लो पोलन है, ठीक है, पोलन में टू लेयर्स होते हैं बाहर की तरफ, ठीक है, टू लेयर्स, एक क्या है एक्साइन, ठीक है, एक्साइन, और सेकंड वन क्या है इंटाइन, ठीक है, इंटाइन। तो एक्साइन किससे फॉर्म होता है? एक्साइन में रहता है स्पोरोपोलेनिन, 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 ठीक है, स्पोरोपोलेनिन। जो स्पोरोपोलेनिन है, स्पोरोपोलेनिन का एक कंपोनेंट मैं आपको बता रहा हूं, एमसीक्यूज के लिए और ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जान लो, ठीक है। इनका कंपोनेंट एक होता है कंपोनेंट, ठीक है, क्या है? सी कोमारिक एसिड, कोमारिक क्वेश्चन आ भी सकता है as NEET it will be much more tougher in this year, ठीक है। तो स्पोरोपोलेनिन का एक कंपोनेंट, कंपोनेंट है सी कोमारिक एसिड। इंटाइन जो होता है, इंटाइन किससे फॉर्म होता है, ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है। इंटाइन में रहता है, it is thin and continuous layer, continuous layer, ठीक है, थिन एंड कॉन्टिन्यूअस लेयर है ये। किससे फॉर्म होता है? सेलुलोज, सेलुलोज हमारा पुराना दोस्त सेलुलोज एंड पेक्टिन, ठीक है, ये आपको याद रखना ही रखना है, ठीक है। इसके बाद हम आएंगे लेयर्स ऑफ एक्साइन, ठीक है, एक्साइन तीन लेयर बन के मिल, एक्साइन तीन लेयर से बनता है, ठीक है, क्या क्या है वो? एक्साइन, ठीक है, एक्साइन बनता है मेनली तीन लेयर, टैक्टम, ठीक है, टैक्टम, बैकुलेट, बैकुलेट, और तीन नंबर क्या है? तीन नंबर है हमारा फुट लेयर, ठीक है, ये tectum, baculate and foot layer. Tectum क्या है? टैक्टम है आउटर लेयर, ठीक है, बैकुलेट क्या है? मिडिल लेयर, और फुट लेयर क्या होता है? फुट लेयर है inner layer, inner most layer, ठीक है। इनमें से ये जो दो लेयर्स है, मतलब टैक्टम एंड बैकुलेट, ये क्या करता है? पोलन का डिफरेंट, मतलब ये हेल्प करता है पैलिनोलॉजी, हेल्प इन पैलिनोलॉजी, ठीक है, पैलिनोलॉजी मतलब क्या है? ये जो तुम डिफरेंट टाइप का स्ट्रक्चर्स देख रहे हो ना यहाँ पर, ये कोई वायरस और बैक्टीरिया नहीं है, जो मैक्सिमम स्टूडेंट्स तुम गलती करते हो। ये पिक्चर अगर दे दो तो वायरस, कोरोना वायरस कुछ भी कह दोगे, लेकिन ये बाहरी सरफेस ऑफ़ पोलेन से, ठीक है? ये तुमको समझना पड़ेगा। पैलिनोलॉजी क्या है? जो पोलेन को लेकर स्टडी करते हैं, ठीक है? ये इसे हम कहते हैं क्या? पैलिनोलॉजी। तो यहाँ पर देख लो, मैं यहाँ पर ड्रॉ कर रहा हूँ, ये तुम सोचो एक साइन है और अंदर वाला ब्लैक वाला पार्ट इंटाइन है, ठीक है? यहाँ पर कुछ छेद रहते हैं जहाँ पर एक साइन का लेयर कॉन्टिन्यूअस नहीं होते, ठीक है? इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं क्या? जार्म पोर, ठीक है? जार्मपोर कहते हैं। ये जार्मपोर कहाँ पर दिखा जाता है? डाइकॉट्स में, ठीक है? और मोनोकॉट्स में क्या होता है? देख लो, मोनोकॉट्स में अगर तुम सोचो ये ये क्या है? ये इंटाइन है और बाहर टोटल सरफेस में एक साइन है, तो इस तरह से एक फारो टाइप का रहता है, ठीक है? ये तुम समझ लो एक साइन है, ये इसे हम क्या कहेंगे? जार्म फारो। ये हो गया हमारा मेन बात। तो यहाँ पर और एक चीज है, स्पोरोपोलेनिन। क्या स्पोरोपोलेनिन के बारे में दो तीन चीज मुझे बताना पड़ेगा आपको। स्पोरोपोलेनिन, ठीक है, स्पोरोपोलेनिन क्या होता है? Sporopollenin resistant to resistant to pH, ठीक है, टेम्परेचर मतलब हाई टेम्परेचर, और क्या है, एल्कली और स्ट्रॉन्ग एसिड, और लास्ट वन क्या है, एंजाइम रिएक्शन, ठीक है। मतलब ये सब चीजों से स्पोरोपोलेनिन रेजिस्टेंट है। मतलब स्पोरोपोलेनिन का मेन सिग्निफिकेंट क्या होगा आप समझो आप, इसका मेन सिग्निफिकेंस होगा कि पोलेन अगर बहुत सालों से जिंदा रह सकता है, ठीक है, ये तुम्हें समझना पड़ेगा। पैलियोन्टोलॉजिकली स्पोरोपोलेनिन का बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, समझ लिया आपने। तो इसके बाद हम जाएँगे माइक्रोस्पोरोजेनेसिस में, ठीक है। माइक्रोस्पोरोजेनेसिस कैसे होता है, माइक्रो माइक्रोस्पोरोजेनेसिस, ठीक है, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस मतलब माइक्रोस्पोर वो कैसे फॉर्म होता है ये आपको जानना पड़ेगा। तो हम लोगों ने ऑलरेडी बता दिया था अंदर जो स्पोरोजेनस सेल्स हैं, ठीक है, primary sporogenous cells, primary primary sporogenous cells, ठीक है, प्राइमरी स्पोरोजेनस सेल्स से क्या होता है, प्राइमरी स्पोरोजेनस सेल्स इससे क्या होता है, ये मियोसिस, मियोसिस वन में जाता है, ठीक है। मियोसिस वन में जाने से क्या होगा, दोनों इस तरह से सेल हो गया फॉर्मेशन, ठीक है। इसके बाद क्या होगा, मियोसिस टू, ठीक है, मियोसिस टू होने से क्या होगा, मियोसिस टू होने से यहाँ पर चार सेल्स होंगे, एन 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 करके, ठीक है, चार सेल्स। ये क्या फॉर्म करेंगे, टेट्राड फॉर्म करेंगे, टेट्राड। और यहाँ पर जो एक बाहरी लेयर होगा, इन लेयर में क्या होता है, ठीक है, इसे हम कहेंगे क्या, पोलेन टेट्राड, ठीक है, पोलेन टेट्राड। ये जो इस, इसके बाद क्या होता है, ये म्यूसिलेज के एक लेयर से कॉम्पैक्ट रहते हैं, मतलब एक साथ रहते हैं। तो इसके बाद क्या होता है, इसके बाद जो टैपेटम है ना, टैपेटम, टैपेटम से क्या निकलता है, टैपेटम क्या प्रोवाइड करता है, कैलेज। कैलेज एक क्या है, एंजाइम है, कैलेज, कैलेज एक एंजाइम है, आपको समझना पड़ेगा। ये क्या करता है, इनको डिसइंटीग्रेट कर देता है, ये जो हमारा म्यूसिलेज का लेयर है। इसलिए क्या होता है, चार इस तरह से पोलन ग्रेन्स फॉर्म हो जाता है। ये तो अभी तक के लिए पोलन ग्रेन फॉर्मेशन हमारा हो गया, लेकिन इसके बाद क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है चीज, ठीक है। इसके बाद होता है, ये तुम सोचो ये एक पोलन ग्रेन है, ठीक है। पोलन ग्रेन में क्या होता है, ये ठीक है, पोलन ग्रेन एक, ठीक है, एक तो यहाँ पर हो गया। जो जब ये मैच्योर होता है, ठीक है, मैच्योर होने से क्या होता है, मैच्योर होने से दो सेल फॉर्मेशन होते हैं। एक होता है vegetative cell, vegetative, vegetative cell, ठीक है। दूसरा क्या होता है, दूसरा होता है क्या बताओ, आप लोग जानते हो, generative cell, generative cell, generative cell. Vegetative cell इतना बड़ा होता है, तुम समझ लो ये एक वेजिटेटिव सेल है, ठीक है, ये एक वेजिटेटिव सेल है, ठीक है। वेजिटेटिव सेल का कुछ स्पेशलिटी रहता है, वेजिटेटिव, वेजिटेटिव सेल, ठीक है। वेजिटेटिव सेल का स्पेशलिटी क्या होता है, देख लो यहां पर बता रहा हूं, ये बिगर होता है, बिगर, ठीक है, एबंडेंट, एबंडेंट मतलब बहुत सारा फूड रहता है, एबंडेंट फूड, ठीक है। एबंडेंट फूड के बाद क्या होता है, irregular nucleus, irregular nucleus, nucleus. ये जो तीन पॉइंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एनसीईआरटी में दिया हुआ है। और एक जो जेनरेटिव सेल होता है ये कंपैरेटिवली स्मॉल होता है, ठीक है, स्मॉल, स्मॉल क्यों होता है, तुम समझो ये एक बड़ा सा, इतना बड़ा एक टुकड़ा है, ठीक है, कोई भी एक मिट्टी का ढेला है, ठीक है। अगर तुम यहाँ से ज्यादा पोर्शन न्यूक्लियस मतलब एन वन अमाउंट का न्यूक्लियस यहाँ पर ले लो, मतलब इतना सारा पोर्शन तुम यहाँ पर ले लो तो यहाँ पर छोटा सा ही तो रहेगा, ठीक है, तो ये हो गया। लेकिन ये जो वेजिटेटिव सेल है, वेजिटेटिव सेल का ये जो साइटोप्लाज्म है, साइटोप्लाज्म, ठीक है, as it is in huge amount, तो इसके अंदर जेनरेटिव सेल फ्लोटिंग रहता है। मतलब अगर तुम सोच रहे हो ये एक वेजिटेटिव सेल है, ठीक है, वेजिटेटिव सेल है, तो यहाँ पर मतलब कि यहाँ पर जेनरेटिव सेल फ्लोटिंग रहता है, ठीक है, फ्लोटिंग रहता है यहाँ पर, ठीक है। इसे हम क्या कहेंगे, जेनरेटिव, जेनरेटिव सेल, ठीक है, जेनरेटिव सेल। जेनरेटिव सेल का मेन कैरेक्टर क्या होता है, spindle shape, spindle shape, spindle shape का होता है ये। और सेकंड मेन कैरेक्टर क्या है, मेन कैरेक्टर है डेंस साइटोप्लाज्म, ठीक है, डेंस साइटोप्लाज्म। इन शॉर्ट में आपको हर एक चीज रिवाइज कराता जा रहा हूं, तो आप लोग प्लीज ऑब्वियसली वीडियो को अंत तक देखना, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो obviously like button, like button को हिट कर देना। तो इसके बाद हम आएंगे किसमें, ये मेन पार्ट हमारा हो गया था। इसके बाद हम आएंगे एक इंपॉर्टेंट डेटा में। एनसीईआरटी में लिखा हुआ है 60% एंजियोस्पर्म, ठीक है, 60% एंजियोस्पर्म, ठीक है, 60% एंजियोस्पर्म्स क्या करता है देख लो, 60% एंजियोस्पर्म ये जो टू सेल स्टेज है इसमें पोलन को माइग्रेट जर्मिनेट कर देता है, ठीक है, टू सेल स्टेज, ठीक है, टू सेल्ड स्टेज, ठीक है, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, ठीक है। ये देखो टू सेल स्टेज में क्या करता है, इनको जर्मिनेट कर देता है, जर्मिनेट जर्मिनेट Pollen ग्रेन्स, ठीक है, Pollen ग्रेन्स मतलब इनको फैला देता है चारों तरफ पॉलिनेशन के लिए। लेकिन बाकी जो 40% है, बाकी जो 40% है उनमें क्या होता है, ये जो मैंने कहा था ना, ये वेजिटेटिव सेल और इसके अंदर जेनरेटिव सेल है, जेनरेटिव सेल और भी दो सेल में, मतलब दो mitotically as it is mitotically active, तो ये क्या करता है, दो गैमेट फॉर्म कर देता है। मतलब ये तुम समझो वेजिटेटिव सेल है, ठीक है, वेज सेल, वेज सेल लिख रहा हूं मैं, ठीक है, वेजिटेरियन नहीं वेजिटेटिव, ठीक है, वेजिटेरियन सेल, ठीक है। और यहां पर होगा क्या, यहां पर दो क्या होगा, ये, ये गैमेट होंगे, ठीक है, दो टू गैमेट्स, ठीक है। मतलब कितना सेल हुआ यहाँ पर, यहाँ पर टोटल सेल का नंबर हुआ थ्री सेल्स, ठीक है, थ्री सेल्स। ये इस वाले स्टेज में जर्मिनेट करता है, तो 60% क्या करेगा, दो टू सेल स्टेज में Pollen ग्रेन्स को फैला देगा और बाकी जो प्लांट्स हैं वो क्या करेंगे, थ्री सेल स्टेज में Pollen ग्रेन्स को फैला देंगे। ये आपको समझना पड़ेगा। और यहाँ पर एनसीईआरटी का एक इंपॉर्टेंट लाइन है, इट में मतलब जब Pollen ग्रेन पॉलिनेट करता है, मतलब जब जाता है चारों तरफ फैलता है, तो क्या होता है, कुछ इस तरह के Pollen ग्रेन्स होते हैं जो तुम यहाँ पर देख लो। इट में भी मेंशन that parthenium और कैरेट ग्रास, पार्थेनियम का और एक नाम क्या है, carrot grass, that come came into India as a contaminant with imported wheat has become ubiquitous in occurrence and cause pollen allergy. ये पार्थेनियम और कैरेट ग्रास के इंडिया में नहीं था, जब हमने व्हीट का एक वैरायटी इंडिया में इंट्रोड्यूस किया तभी उनके साथ ये आ गया। तो उसके बाद क्या हुआ, ये Pollen एलर्जी करता है हमारे अंदर जाके, ठीक है, ये तुमको नॉलेज में रखना पड़ेगा। इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट चीज जो मैं एनसीईआरटी से ही आपको दिखाऊंगा, यहाँ पर देख लो, यहाँ पर दिया हुआ है pollen grains are rich in nutrients. Obviously pollen grain में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होगा क्योंकि वो तो माइक्रो स्पोर का न्यूट्रिएंट सप्लाई करता है, टैपेटम लेयर मेनली जो न्यूट्रिएंट सप्लाई करता है। और Pollen ग्रेन्स में ऑब्वियसली बहुत सारे न्यूट्रिएंट इसलिए हो गए कि मेल गैमेट जो जर्मिनेट करेगा और मेल गैमेट जो जाएगा उनको तो न्यूट्रिशन चाहिए होगा, इसलिए न्यूट्रिएंट्स रहते हैं। In western countries the large number of pollen products in the form of tablets and syrups are available in market. Important line है, सिरप बनाने में एंड किसमें, टैबलेट बनाने में ये काम में लगता है। ये देख लो कुछ पिक्चर है। Pollen consumption has been claimed to increase the performance of athletes and race horses. Pollen क्या होता है, एथलीट्स अगर Pollen ले, Pollen का ये जो न्यूट्रिएंट्स लेते हैं तो उनका जो कैपेसिटी होता है, मतलब जो आउटपुट होता है वो बहुत बढ़ जाता है, ठीक है। इसके बाद हम आते हैं वायबिलिटी, ठीक है। वायबिलिटी किस लिए होता है, वायबल, वायबल का मतलब क्या है, एनी कंडीशन, एनी नेचर का कंडीशन ये सह सकते हैं पोलेंस। क्यों? क्योंकि स्पोरोपोलेनिन रहता है, एज टेम्परेचर ह्यूमिडिटी ये सहन कर लेते हैं।
In some cereals such as rice, wheat, pollen grains loss viability within 30 minutes of their release. मतलब ये जो राइस एंड व्हीट, ये दो एग्जाम्पल आपको याद रखना ही होगा, राइस एंड व्हीट, क्योंकि ये क्या होता है, Pollen ग्रेन्स जब ये निकलता है और जब बाहर जाता है तो 30 मिनट्स के अंदर अंदर ये डिस्ट्रॉय हो जाता है और खत्म हो जाता है, ठीक है। And in some member Rosaceae family, याद रखना Rosaceae, Leguminosae, Solanaceae, they maintain viability for months. ये तीन फैमिली का क्या होता है देख लो, यहाँ पर तीन फैमिली का क्या हुआ होता है, यहाँ पर महीनों महीनों भर इनका वायबिलिटी रहता है, ये जान, ये जो होता है ये पॉलिनेशन कर सकते हैं, डिस्ट्रॉय नहीं होते, ठीक है। और एक चीज, क्रायो प्रिजर्वेशन का मतलब क्या है, हम minus one ninety six degree Celsius में लिक्विड नाइट्रोजन में जब Pollen ग्रेन्स को स्टोर करके रखते हैं, मतलब ये एक रेफ्रिजरेटर समझो तुम, यहाँ पर नाइट्रोजन है 196 माइनस 196 डिग्री सेल्सियस में क्या करते हैं हम Pollen को यहाँ पर स्टोर करके रखते हैं, ठीक है, ताकि वो सालों भर साल सालों भर साल जिंदा रह सके और क्या कर सके और जर्मिनेट कर सके, पॉलिनेट कर सके, ठीक है। तो इसे हम क्या कहते हैं, क्रायो प्रिजर्वेशन, क्रायो प्रिजर्वेशन, ठीक है, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा मेन मतलब मेल गैमेटोफाइट का और मेल जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन था, मेल का जो Microsporogenesis था वो कंप्लीट हुआ प्लांट्स में। तो I think आपको ये वीडियो अच्छा लगा और वीडियो थोड़ा सा लेंदी हो गया as I covered all the corners in this topic. तो इसके बाद वाला वीडियो आएगा पिस्टिल, मेगास्पोरेंजियम एंड एम्ब्रायोसैक के बारे में। तो stay tune guys, and obviously अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो please like, share and subscribe and don't forget to hit the bell icon to get latest notifications. Thank you and obviously stay home, stay safe.